So hello hello guys, surprise surprise, I am back on YouTube with another video. तो जैसा मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि अब से वीडियोस की कंसिस्टेंसी बढ़ने वाली है, वीडियोस ज़्यादा आने वाले हैं, तो उसी के चलते मतलब मैं दो दिन बाद आपके सामने प्रकट हो चुका हूँ। परसों वीडियो डाला था, आज फिर से डाल रहा हूँ। So I deserve a slight pat on my back because जब भी कंसिस्टेंट होने लगता हूँ मुझे काफ़ी मज़ा आता है, because I love making content on YouTube. But कुछ कारणवश नहीं बना पा रहे थे, तो वो कारण जानना है तो पिछला वीडियो चेकआउट कर लेना, मैंने बताया था, वो अनाउंसमेंट वीडियो था। तो जैसा कि ज़्यादातर लोगों को पता होगा कि मैं फॉल इंटेक में, सितंबर इंटेक में अपनी Masters परस्यू करने जा रहा हूँ Warwick business school England UK में। तो उससे रिलेटेड ही कुछ वीडियोस बनाना चाह रहा हूँ, उससे रिलेटेड ही काफ़ी कंटेंट मेरे दिमाग में है। तो वैसा ही कुछ आज का टॉपिक है। आज का टॉपिक होने वाला है, जैसा कि आपने टाइटल में पढ़ लिया होगा, टीबी टेस्ट, टीबी टेस्ट से रिलेटेड होने वाला है। सो बेसिकली टीबी टेस्ट चाहिए आपको, एक मैंडेटरी डॉक्यूमेंट होता है वो, जब भी आप यूके के Student Visa के लिए अप्लाई करोगे या कोई भी वीजा, अगर आप छह महीने से ज्यादा वहां पे रहने वाले हो तो आपको TB test mandatory necessary document हो जाता है। तो उसके बारे में बात करते हैं भाई, क्या है टीबी टेस्ट, क्यों कराना पड़ता है, कौन सी कंट्री से कराना पड़ता है, कहाँ सेंटर है, क्योंकि आप हर जगह ये टीबी टेस्ट नहीं करा सकते, किसी भी रैंडम सेंटर पे नहीं करा सकते। कुछ यूके के British high commission approved test clinics हैं जहां पे आप ये टेस्ट ले सकते हो। कितने का पड़ता है, क्या टाइम लगता है, क्या एक्सपीरियंस रहा मेरा पर्सनली, और फाइनली हमको क्या मिलता है, सर्टिफिकेट मिलता है, एक्सरे मिलता है, क्या मिलता है। सो सब कुछ जानने की कोशिश करेंगे, ब्रेकडाउन करने की कोशिश करेंगे। तो अगर आपने अपना टीबी टेस्ट करा लिया है, well and good, thumbs up. अगर आपने नहीं कराया है तो गाइज बहुत ज़्यादा भीड़ हो रही है, अपॉइंटमेंट्स नहीं मिल रहे हैं, तो जल्दी से जल्दी करा लो। और अगर आप ये अगले साल के इंटेक के लिए देख रहे हो तो इन्फॉर्मेशन होना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो let's get started with the video without wasting any time. So मिलते हैं आपको सीधा वीडियो में। So hello and what is up guys, welcome to another day, another video. My name is Abhinav Dwivedi and welcome to this channel. अगर आप नए हैं तो धन्यवाद, आप यहाँ पे आए, आपने अपना टाइम व्यतीत करा यहाँ पे कुछ देर। तो consider liking this video, consider subscribing this video. Moving ahead with the topic of the video, that is TB test, TB test for UK visa. तो सबसे पहले बात कर लेते हैं भाई ये टीबी टेस्ट है क्या आखिर। तो जैसा कि नाम बताता है, it is tuberculosis test. Tuberculosis का ये टेस्ट है जो कि एक प्री रिक्विजिट नेसेसरी डॉक्यूमेंट है आपके यूके वीजा जब आप फाइल करोगे तो ये लगाना ही लगाना है, स्कैन करके आपको अपलोड करना ही पड़ता है। And when you arrive in the UK तो आपको ये डॉक्यूमेंट जो है ये अपना हैंडी भी रखना है, ये आपको सामने दिखाना भी पड़ सकता है एयरपोर्ट पे एट द इमिग्रेशन। नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि आपको ये टेस्ट कहां से करवाना है, बिकॉज जैसा कि मैंने अभी पहले बोला था कि आप किसी भी रैंडम टेस्ट क्लिनिक से ये टेस्ट नहीं करवा सकते। आपको सिर्फ और सिर्फ अप्रूव्ड टेस्ट क्लिनिक्स जो कि यूके ब्रिटिश हाई कमीशन ने एक लिस्ट प्रोवाइड करी हुई है, जिस पे अभी हम डिस्कशन करेंगे, मैं स्क्रीन शेयर करूंगा और आपको वो लिस्ट पता लगेगी, बट सिर्फ और सिर्फ आप वहीं जाके अपना टीबी टेस्ट करवा सकते हैं। अगर इंडिया की बात करी जाए तो कुछ टीयर वन टीयर टू सिटीज हैं जिनके नाम है इस लिस्ट में जहां पे टीबी टेस्ट का आपको सेंटर मिलेगा। जरूरी नहीं है आप जहां रहते हो वहां पे टीबी टेस्ट का सेंटर हो, बिकॉज मेरे साथ ऐसा हुआ, मेरे शहर में सेंटर नहीं है particularly, so I had to travel to New Delhi. तो you might have to travel, इसलिए आप कंसिडर कर लो भाई, जल्दी से जल्दी अपना स्लॉट बुक कर लो, जल्दी से टीबी टेस्ट करवा लो। Don't wait for your CAS letter, don't wait for your conditional letter to be अनकंडीशनल, इसमें बहुत टाइम ज़ाया हो जाएगा और आपका वीज़ा प्रोसेस अल्टीमेटली बहुत डिले हो जाएगा। सो लेट्स डिस्कस कि आप कहाँ से ये बुक कर सकते हो। मैं स्क्रीन शेयर करूंगा, आपको पता लगेगा ये वेब पेज, और इस वेब पेज की पर्टिकुलरली ये G O V dot U K का वेब पेज है, ऑफिशियल वेब पेज है, और जहां पे आपको सारी वीज़ा एंड इमिग्रेशन से रिलेटेड जानकारी मिल जाती है, इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, and it's official and it's trustworthy. So I will say कि अगर आपको इस वेब पेज पे जाना है, सो डिस्क्रिप्शन आप देख सकते होगे इस वीडियो का, उसमें जाओ, वहां पे वो लिंक मिल जाएगा, आप वहां खोलो and you will directly land up to the page I will show you now. तो गाइज इस टाइम हम लोग आ चुके हैं G O V dot U K के ऑफिशियल वेब पेज पे, जहां पे सारी हमको वीज़ा एंड इमिग्रेशन की सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। फिलहाल हम लोग हैं ट्यूबरकुलोसिस टेस्ट के पेज पे। यहाँ पे हमको ये पता लग रहा है कि कौन सी ऐसी कंट्रीज़ हैं जहां से आप ट्रैवल करोगे यूके में तो आपको टीबी टेस्ट डॉक्यूमेंट जो है वो मैंडेटरी है। तो इसमें काफ़ी कंट्रीज़ के नाम आ जाते हैं, एंड अगर पर्टिकुलरली स्पीकिंग मेरी जो ऑडियंस होगी वो मोस्टली हिंदी स्पीकिंग है, तो हिंदी स्पीकिंग कंट्रीज़ अगर आप India ले लें, नेपाल ले लें, बांग्लादेश ले लें या पाकिस्तान ले लें, ये चारों कंट्रीज़ हैं जहाँ से आपको टीबी टेस्ट करवा के ही यूके में एंट्री मिलेगी। सो इस बात का ध्यान रखना, it is a very mandatory document, it is a very important document. अब यहाँ पे आप अपनी कंट्री का नाम चेक कर सकते हैं। यहाँ पे बी से बांग्लादेश हमको दिख चुका है जहां से नेसेसरी है, आई से India दिख रहा है, यहाँ पे हमको एन पे जाते हैं नेपाल भी दिख रहा है और पी से पाकिस्तान भी दिख रहा है। तो यहाँ पे हमको सारी कंट्रीज ऑब्वियसली हमें कराना पड़ेगा टीबी टेस्ट। अगर यहाँ पे इस India पे क्लिक करते हैं, मैं India की अभी बात करता हूँ, यहाँ पे अगर क्लिक करते हैं तो सीधा हमको इस पेज पे ले आता है ये ट्यूबरकुलोसिस टेस्टिंग इन India पे। फिर से हम लोग क्लिक करेंगे इस लिंक पे, तो यहाँ पे हमको मिल जाते हैं सारे approved test clinics in India basically. तो यहाँ पे अगर देख लिया जाए, यहाँ पे हमें बैंगलोर है, चंडीगढ़ है, चेन्नई है, गुजरात है, गुवाहाटी है, केरला है, कोलकाता है, लुधियाना है, मुंबई है, नागपुर है, न्यू दिल्ली है, पुणे है, तेलंगाना है। तो अगर आप यहाँ पे किसी भी सिटी में रहते हो वेल एंड गुड, अगर आप नहीं रहते हो तो नियर बाय सिटी देख लेना जहाँ पे अप्रूव टेस्ट क्लिनिक हो, वहाँ पे आपको अपना स्लॉट लेना पड़ेगा। जैसे कि मैंने न्यू दिल्ली में लिया। अगर यहाँ पे नीचे जाएंगे हम लोग, यहाँ पे सारे आपको हॉस्पिटल्स दिख रहे हैं सिटी वाइज। अगर मैं यहाँ पे नीचे जाऊँगा तो मुझे न्यू दिल्ली, यस न्यू दिल्ली पे आया, जैसे मैंने बुक करा था ये प्रोसेस मैं आपको बता देता हूँ कैसे करा था। न्यू दिल्ली पे यहाँ पे हमें दो हॉस्पिटल्स दिख रहे हैं, one is Max Med Centre and दूसरा है Sadhu Vaswani mission medical centre. मुझे पता था कि साधु वसवानी मिशन मेडिकल सेंटर में कुछ फीस कम है इस टेस्ट की, तो मैंने सोचा क्यों ना इसमें करते हैं पहले ट्राई। बट मैंने यहाँ पे सारे दिए हुए नंबर्स पे कॉल करा और किसी ने भी पिक नहीं करा, और इनफैक्ट एक दो नंबर तो काम भी नहीं कर रहे थे उस टाइम पे, because of ज़्यादा इस टाइम पे स्टूडेंट इंटेक है, तो शायद वो लोग कुछ ऐसा लाइन्स क्लोज कर देते होंगे अपने। बट नेवरदलेस मुझे तो करवाना ही था, I had plan my travel to Delhi. तो मैक्स मेड सेंटर मैंने चुना और वहाँ पे टेलीफोन करा और वहाँ पे एक बार में कॉल पिक हुआ। मैंने सीधा सा उनको बोला कि मुझे UK visa के लिए टीबी टेस्ट करवाना है, what is the procedure. तो उन्होंने मुझे सिंपली बता दिया कि ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, टीबी टेस्ट आपका हो जाएगा, वील बुक अ स्लॉट। तो मैंने पूछा स्लॉट कब का मिल रहा है हमें, तो उन्होंने बोला कि स्लॉट आपको मिलेगा ट्वेंटी नाइन्थ मई का, that is the earliest slot available. And guys आप मानोगे नहीं, मैंने बुक करा था ये टेंथ मई को। जब मैंने टेंथ मई को कॉल करा तो उन्होंने मुझे ट्वेंटी नाइन्थ मई को अर्लीएस्ट स्लॉट दिया है अपने हिसाब से, जो कि बीस दिन लगभग हो जाता है। और आज की डेट में I know for a reason कि अगर आप चौबीस या पच्चीस जून को बुक कर रहे हो तो मुझे पता है कि आपको जुलाई के एंड में या पॉसिबल है कि अगस्त फर्स्ट वीक में स्लॉट मिले। तो इसलिए I am saying again and again pushing you guys कि जल्दी से जल्दी टीबी टेस्ट कर लो।
अभी मैं आपको एक टिप भी दूंगा क्योंकि मुझे कुछ लोग वहां पे मिले थे टीबी टेस्ट सेंटर में जो कि वॉक इन टीबी टेस्ट करा रहे थे and I was amazed because मुझे 20 दिन इंतजार करना पड़ा था और उनको एक भी दिन इंतजार नहीं करना पड़ा। तो वो कैसे कर सकते हैं, उसकी क्या पॉसिबिलिटी है, वो हम वीडियो के एंड में बात करेंगे। अगर आपको वॉक इन टीबी टेस्ट मिल सकता है वेल एंड गुड, अदरवाइज आपको ये प्रोसेस पूरा फॉलो ही करना पड़ेगा। You will have to book your slot. तो जैसे ही आप स्लॉट बुकिंग के लिए बोलते हो, वो आपका नाम पूछेंगे, वो आपको नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स बताएंगे आपको क्या क्या लेके आने हैं at the day of your TB test, and आपको अपना नाम बताना होगा, आपको अपना फोन नंबर बताना होगा, आपको अपना मेल आईडी देनी पड़ेगी। एंड जैसे ही वो बुक हो जाएगा वैसे ही आपको एक ईमेल पे कंफर्मेशन आ जाएगा कि आपका ये ये टाइम है, ये स्लॉट है जिसमें आपका टीबी टेस्ट होगा। And it is a very simple process, just on the over a call आप ये कर सकते हो बहुत आराम से। नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि भाई मेरा एक्सपीरियंस क्या रहा और क्या डॉक्यूमेंट्स नेसेसरी हैं जब आप टीबी टेस्ट के दिन जाते हो। सो, ऐसे कौन से डॉक्यूमेंट्स इंपॉर्टेंट हैं जो आपको टीबी टेस्ट वाले दिन लेके जाने हैं अपने साथ। कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं, बहुत ही सिंपल लिस्ट है। एक तो ऑब्वियसली आप UK वीज़ा के लिए अप्लाई कर रहे हो तो you need to have original passport with you in hand, और मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि उसकी photo copy, self attested copy भी रख लेना, बिकॉज कभी कभी ऐसा होता है, दो मुझसे नहीं मांगा बट हो सकता है कि आपसे वो मांग लें आपके डॉक्यूमेंट्स में स्टेपल करने के लिए। तो it's on just to be on a safer side, आप एक उसकी फोटो कॉपी भी रख लेना सेल्फ अटेस्टेड। दूसरी चीज़, don't forget a pen, because ये मेरे साथ हुआ था एंड वहाँ पे मुझे तो भाई बहुत ढूंढना पड़ गया, पेन नहीं मिल रहा था मुझे, and the staff was not cooperating. Obviously उनको अपना काम करना था, वो मुझे पेन नहीं दे रहे थे, बट फाइनली मुझे पेन मिल गया। तो don't forget to take a pen with you, ठीक है। ये एक बहुत छोटी सी चीज़ है बट बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। फिर बात कर लेते हैं फोटोग्राफ की। तो दो आपको पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ रखनी है, दो काउंट है लेकिन मैं कहूँगा चार रख लेना just to be safe, by chance कुछ गिर विर जाए, मतलब ऐसे, मतलब मैं बोल रहा हूँ जस्ट <laughs> तो इसलिए रख लेना, तीन से चार फोटोग्राफ रख लेना passport size. And make sure कि उसका जो बैकग्राउंड है वो वाइट है, वो वाइट है, बिकॉज काफ़ी बार ऐसा होता है कि हम लोग ब्लैक, ये वो रेड, ब्लू, पता नहीं कौन कौन से बैकग्राउंड में हमारी पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होती है। तो प्लीज़ रिमेंबर कि उसका पासपोर्ट साइज़ का जो भी आपका बैकग्राउंड है वो वाइट हो। स्पेसिफिकली आप जब फोटो खिंचवाने जा रहे हो स्टूडियो में तो बोल देना कि मुझे वाइट बैकग्राउंड के, से, के साथ चाहिए, वीज़ा के लिए चाहिए, तो वो समझ जाएंगे और वो वाइट बैकग्राउंड में आपकी फोटो देंगे आपको खींच के। एंड दूसरी चीज़ ये है कि प्लीज़ रीसेंट फोटोग्राफ रखना, डोंट मेक इट लाइक पाँच साल पहले की, चार साल पहले की, तीन साल पहले की, ऐसी फोटो मत लेके जाना। मैक्स टू मैक्स एक महीने पहले तक की फोटो लेके जाना। If you are a bearded guy like me तो प्लीज़ मेक श्योर कि आपकी बियर्ड में ही हो फोटो, ठीक है। ये वीज़ा के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये टीबी टेस्ट के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लीज़ उसको मिक्स एंड मैच मत करना कि आपकी क्लीन शेव की फोटो लगी है, अभी आपकी बहुत थिक बियर्ड है, ऐसा मत करना। जाओ जल्दी से फोटो खिंचवा लो जाके स्टूडियो में, वही वाली फोटो हर जगह लगा देना, वही चलाना photo, it's better to do that way. Next बात कर लेते हैं कि भाई ये तो हो गए सारे डॉक्यूमेंट्स, इसके अलावा और कुछ ऐसा चाहिए नहीं होता। एक और छोटी सी चीज़ है, आपको चाहिए होता है अपना एड्रेस कि आप कहाँ रहने वाले हो यूके जाके। सो वो बेसिकली आप ऑफर लेटर भी ले जा सकते हो अपना, बट इट्स नॉट रिक्वायर्ड. आपको बस अपना एड्रेस ले जाना है, बेसिकली यूनिवर्सिटी का एड्रेस या आपके स्टूडेंट लिविंग का एड्रेस, अगर आपने ऑफ कैंपस बुक करा है तो वहाँ का एड्रेस, बस आपको इतना रखना है, इसके ऊपर कुछ भी नहीं चाहिए। अब बात कर लेते हैं कि भाई मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा पूरे टीबी टेस्ट प्रोसेस का।
स्पेसिफिकली बात करते हैं तो Max Med Centre New Delhi Lajpat Nagar, जहाँ पे मैंने करवाया था, वहाँ का मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा, बट मोर और लेस पैन इंडिया लगभग लगभग वही एक्सपीरियंस होगा, थोड़ा उन्नीस बीस होगा, बट मोर और लेस आपको आइडिया लग जाएगा मेरे एक्सपीरियंस से। तो जब मैं वहाँ पे पहुंचा, मेरा डेट थी ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मे और टाइमिंग थी मेरी शायद बारह बजे दिन का, तो मैं शायद साढ़े ग्यारह पौने बारह बजे वहाँ पे पहुंच गया था। नीचे मुझे स्टाफ मिला ग्राउंड फ्लोर पे और उन्होंने पूछा, मैंने उनको बताया कि मेरा टीबी टेस्ट है यूके वीज़ा के लिए। उन्होंने एक लिस्ट में मेरा नाम चेक करा, जो कि मेरा नाम वहाँ था। उन्होंने चेकलिस्ट करा, he sent me to the second floor if I am not wrong. मैं, मैं सेकंड फ्लोर पे गया। सेकंड फ्लोर पे काफ़ी लंबी लाइन थी, बिकॉज वहाँ पे आपको सिर्फ यूके के लोग नहीं, वहाँ पे आपको यूएस, कनाडा, हर जगह का आपको, मतलब ऑस्ट्रेलिया, हर जगह के वहाँ पे आपको स्टूडेंट्स, हर जगह के टूरिस्ट मिलेंगे जिनको टीबी टेस्ट करवाना है, तो वो भी होंगे। तो इसलिए बियर विद दैट, थोड़ा टाइम लेके जाना। नेक्स्ट जब मेरा नंबर आया तो मैंने उनको बोला कि मेरा यूके का टीबी टेस्ट है, तो उन्होंने मुझे छोटा सा एक फॉर्म दे दिया जो कि मुझे फिल करना था ऑन स्पॉट वहीं पे जाके। तो उसके लिए तभी when this is the time when pen comes into play, because मुझे काफ़ी टाइम लग गया पेन ढूंढने में, एंड मैंने फाइनली पेन मिलके मैंने अपना उसमें बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको लिखनी थी, आपको पासपोर्ट नंबर, अपना नेम, अपना एड्रेस, एंड स्पेसिफिकली वो एड्रेस लिखना था जहाँ पे आप रहने वाले हो यूके जाके, वो भी उसमें मेंशन करना था। एंड बहुत बेसिक इन्फॉर्मेशन थी बेसिकली, अब वो मैं नहीं बताऊंगा तुमको क्या क्या इन्फॉर्मेशन थी, बट बहुत बेसिक पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपको उसमें भरनी थी। उसके बाद वहाँ पे गया मैं, उन्होंने पेमेंट लिया। पेमेंट यहाँ पे था छब्बीस सौ पचास रुपये, जो कि मुझे लगा। आ, मुझे पता है कि दूसरा जो साधु वासवानी वाला हॉस्पिटल है उसमें लगता है शायद इक्कीस या बाईस सौ रुपये, एंड इसमें मुझे लगा twenty six hundred fifty rupees, जो कि मैंने कार्ड से पेमेंट करा। आई हैव हर्ड कि पीपल से कि कैश से पेमेंट करो, तो मुझे कहीं ना कहीं आई वाज स्केप्टिकल, बट मेरे पास कैश नहीं था, बट उन्होंने बहुत आराम से कार्ड एक्सेप्ट कर लिया। In fact everyone was paying from through card. तो आप ये चेक कर लेना प्लीज़, कॉल पे पता कर लेना कि कार्ड से पेमेंट हो सकता है कि नहीं हो सकता है, अदरवाइज कैरी कैश। मैं यही आपको एडवाइस दूंगा। तो मेरा तो कार्ड से पेमेंट हो गया, बहुत ही सीमलेसली प्रोसेस था, कोई दिक्कत नहीं हुई। उन्होंने जैसे ही मेरा हुआ, उन्होंने मेरा डॉक्यूमेंट फाइल बना दी, स्टेपल करके मुझे बोल दिया कि आप पीछे चले जाइए एक रूम में। मैं वहाँ पे गया, वहाँ पे मेरा, मुझे बस अपना फॉर्म अंदर देना था एक इंसान को, वहाँ पे मैं बैठ गया। वहाँ पे बेसिकली आपका चेस्ट का एक्सरे होना था टीबी के लिए, एंड uh, मैं बैठा, मुश्किल से पाँच मिनट में मेरा नंबर आ गया। दे कॉल्ड मी इनसाइड, उन्होंने मेरा जो चेस्ट का एक्सरे होता है वो करा, एंड विद इन वन मिनट उन्होंने कहा ठीक है, now wait at gate number three और समथिंग लाइक दैट. तो मुझे एक दूसरी जगह वेट करने को बोल दिया, वहाँ पे मुझे दस मिनट वेट करना पड़ा। एंड वहाँ पे अंदर से जैसे ही मेरे नाम की आवाज़ आई मैं अंदर गया, उन्होंने मुझे देखा ही, मतलब उन्होंने ये देखा कि whether I am the same person जिसका ये टीबी टेस्ट हुआ है कि नहीं हुआ है, and then he just sign my certificate, he gave the certificate, उन्होंने मेरी फोटो चिपकाई वहाँ पे और उन्होंने वो साइन करके मुझे दे दिया, एंड दैट इज इट. मैंने उनसे पूछा कि कोई और प्रोसेस है, उन्होंने कहा नहीं। So all of this process was done within I guess one hour, मेरे हिसाब से तो एक घंटे के अंदर अंदर हो गया था। दो यूके, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया वालों को बहुत टाइम लग रहा था बिकॉज उनका मेडिकल काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होता है, बट यूके के लिए सिर्फ टीबी टेस्ट रिक्वायर्ड होता है, तो हमारा बहुत जल्दी हो गया था। And I met quite a few people over there who were students definitely, और काफ़ी लोग वॉक इन भी आए थे वहाँ पे। तो वॉक इन आने के लिए मैं जो आपको टिप एंड ट्रिक की बात कर रहा था, वॉक इन के लिए व्हाट आई अज्यूम, जो मैंने उन लोगों से पूछा तो दे ऑल सेड कि उन्होंने बात करी, उनको भी स्लॉट काफ़ी लेट मिल रहा था, but what they said was कि हमने प्रायोरिटी वीज़ा अप्लाई करा हुआ है, हमें जल्दी से जल्दी करना है अपना visa, and it's on priority, it's emergency. आप काफ़ी रिक्वेस्ट कर सकते हो बेसिकली हॉस्पिटल स्टाफ को कि हमारा प्रायोरिटी वीज़ा है, ये है, वो है, थोड़ा आपको इमोशनल भी होना पड़ेगा, आप वैसा कुछ कर सकते हो, ट्राई कर सकते हो एटलीस्ट, और लेट्स सी कि क्या पता वो आपको वॉक इन दे दें, बिकॉज काफ़ी बार ऐसा होता है कि आपको स्लॉट बुक करके लोग नहीं आते हैं और उस चीज़ को कंसिडर करते हुए, उस बफर को कंसिडर करते हुए ये लोग वॉक इन आपको दे देते हैं, अलाउ कर देते हैं। तो ऐसा दो तीन लोगों के साथ हुआ था, मतलब एक भी नहीं, दो से तीन स्टूडेंट्स मुझे ऐसे मिले थे जो कि यूके जा रहे थे, जिन्होंने स्लॉट सिर्फ दो दिन पहले बात करी थी और उनको तुरंत वॉक इन मिल गया था मंडे का। And that is insane, that is insane because I had to wait for twenty days. अगर मैं बीस दिन इंतजार ना करता तो मैं शायद वीज़ा भी जल्दी अप्लाई कर देता, बट उस वजह से मेरा प्रोसेस डिले हो गया, थोड़ा डिले हो गया। तो basically this is one tip जो आप फॉलो कर सकते हो। I am not hundred percent sure कि ये काम करेगी कि नहीं करेगी, but yeah there is a high probability कि ये काम कर जाए। बट सीइंग द क्राउड, इस टाइम पे जो क्राउड है वो बहुत ज़्यादा है, तो हो सकता है ये काम ना करे, बट uh, आपको प्रोसेस के थ्रू जाना पड़ेगा। That's the worst thing you could possibly think of, but at least you can try, right? You can try. अब मैं आपको दिखा देता हूँ यार, बेसिकली वहाँ पे टीबी टेस्ट करवाना, इतना जो पूरा झंझट मैंने झेला, सब करा, दिल्ली ट्रैवल करा, उसका हमें परिणाम क्या मिलता है। So this is the certificate, ये मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। मैं अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन हाइड कर दूंगा इससे, लेकिन ऐसा कुछ आपको सर्टिफिकेट मिलता है। यहाँ पे ऊपर लिखा है UK pre departure tuberculosis detection programme medical certificate, और ये यूके वीज़ा एंड इमिग्रेशन से अटेस्टेड है। तो यहाँ पे हमको एक बस वो मिलता है कि आपका ठीक है स्प्यूटम टेस्ट नहीं करवाना था, चेस्ट एक्सरे नॉर्मल आया है, no evidence of active TB tuberculosis basically, बस उसको यही करना था और कुछ नहीं था। इसमें आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, सब कुछ है, फोटोग्राफ एक लगी हुई है यहाँ पे, जो कि आप जब फ्लाई करोगे तो ये बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होगा। ये उन्होंने मुझे बोला कि आपको ये बहुत संभाल के रखना है ओरिजिनल, बिकॉज आपको ये ओरिजिनल कैरी करना है when you will fly, on the day you will fly, तो आपको ये कैरी करना है। ये इमिग्रेशन डिपार्टमेंट चेक कर सकता है आपका, ये तो चेक ही करेगा बेसिकली, चेक कर सकता नहीं, चेक ही करेगा। तो बस इतना सा सर्टिफिकेट मिलता है। आई हैव हर्ड कि एक्सरे भी मिलता है कभी किसी को, बट मुझे ऐसा मिला तो नहीं। आई वॉज, मुझे थोड़ा तो डाउट हो रहा था कि मुझे एक्सरे क्यों नहीं दिया गया मेरा चेस्ट का, but later I came to know कि ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं होता। इनफैक्ट मैं अभी वीज़ा भी कर चुका हूँ, अपना पूरा प्रोसेस मेरा हो चुका है वीज़ा का, एंड वहाँ पे भी नेसेसरी नहीं था एक्सरे दिखाना। uh, मेरा ये जो ट्यूबरकुलोसिस का ये जो सर्टिफिकेट है, इसने ही काम कर दिया। वीज़ा में भी पूरा मेरा जो भी अपॉइंटमेंट था, स्कैन होने थे डॉक्यूमेंट, सब कुछ हो चुका है, तो इसने कोई भी दिक्कत दी नहीं। तो बेसिकली ये आपका पूरा प्रोसीजर है। टीबी टेस्ट कैसे बुक करना है राइट फ्रॉम द स्क्रैच। आपको वेबसाइट पे जाना है, स्लॉट बुक करना है, फ़ोन करना है, वहाँ पे स्लॉट बुक करना है, वहाँ जाना है, वहाँ जाके एक छोटा सा फॉर्म फिल करना है, अपना पासपोर्ट लेके जाना है, पासपोर्ट साइज फोटो लेके जानी है, और आपको तुरंत वो जो प्रोसीजर है आपको समझ आ जाएगा। वहाँ पे एक से दो बस आपको वेट करना पड़ेगा, दो जगह बेसिकली, दस दस मिनट, पंद्रह पंद्रह मिनट, बेस्ड ऑन दी भीड़। अभी इस टाइम पे भीड़ बहुत ज़्यादा होगा, क्राउड बहुत ज़्यादा होगा, तो शायद लोगों को दो घंटा भी लग रहा हो, बट मुझे तो शायद आधा घंटा या पैंतालीस मिनट भी नहीं लगा था, आई वुड से, उतने में मैं फ्री हो गया था। तो ये पूरा सा पूरा प्रोसेस है टीबी टेस्ट का। आई होप काफ़ी क्लियर हो गया होगा अगर आपको कोई भी डाउट था। एंड एक चीज़ मैं आपको बोलूँगा भाई, जल्दी से जल्दी कर लो, प्रायोरिटी वाला जो ये बहाना है वो मार के कर लो, स्लॉट बुक कर लो। अगर नहीं मिल रहा है स्लॉट, बहुत लेट मिल रहा है, तो consider travelling to the nearest location, because ऐसा हो सकता है कि आप न्यू दिल्ली में हो, चंडीगढ़ में आपको स्लॉट मिल जाए, लुधियाना में आपको स्लॉट मिल जाए, ले लो। आई वुड से ले लो, बिकॉज वीज़ा बहुत लेट हो रहा है, सिक्स टू एट वीक्स लग रहे हैं वीज़ा आने में इस टाइम पे, तो you can not afford that much of time span, because आप पे बहुत ज़्यादा प्रेशर हो जाएगा। आपको फ्लाइट्स भी बुक करनी होगी, आपको चीज़ें भी करनी होंगी, आगे भी बहुत सारा प्रोसीजर है जाने से पहले, तो वो चीज़ पे स्ट्रेस मत करो ज़्यादा, इसलिए टीबी टेस्ट करवा लो जहाँ भी मिल रहा है, जैसे भी मिल रहा है, जल्दी करवा के। तो this was it, this was the video guys. I hope ये काफ़ी इन्फॉर्मेशनल हो गया, ये थोड़ा एंटरटेनिंग कम इन्फॉर्मेशन ज़्यादा हो गया, बट आई फील कि ये ज़रूरत थी, this was the requirement of the hour, and I hope आपको पसंद आया होगा ये वीडियो। ऐसे काफ़ी वीडियोज़ आते रहेंगे, मुझे टॉपिक्स भी सजेस्ट करते रहो कमेंट बॉक्स में, और अगर आपको ऐसा लगा कि मैंने कोई इन्फॉर्मेशन मिस कर दी है वो भी कमेंट बॉक्स में लिख दो, you will be appreciated, thank you. <laughs> बाकी यार सब्सक्राइब और लाइक तो आप कर ही दोगे, कर दो भाई, यहाँ पे आए हो, इतना इन्फॉर्मेशन मिल रही है, uh, ये चैनल भी धीरे धीरे यूके जाएगा आपके साथ, वहाँ की चीज़ें आपको पता लगेंगी, तो consider subscribing I would say, ठीक है। <laughs> तो I will see you in the next one, till then take care, bye bye, जय हिंद गाइस, बाय बाय।